samajwadiparty के वरिष्ठ नेता और sambhal से पांच बार के सांसद Shafikurrahmanbark का निधन हो गया है। Shafikurrahmanbark का मंगलवार को चौरानवे साल की उम्र में निधन हुआ। उन्होंने moradabad के सिद्ध हॉस्पिटल में अंतिम सांस ली। पिछले कुछ समय से Shafikurrahmanbark का स्वास्थ्य खराब चल रहा था। उन्हें शारीरिक कमजोरी और लूज मोशन के चलते अस्पताल में भर्ती कराया गया था। Shafikurrahmanbark का जन्म 11 जुलाई 1930 को हुआ था। उन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री chaudharycharansingh के साथ अपने राजनीतिक कैरियर की शुरुआत की। Shafikurrahmanbark babrimasjid एक्शन कमेटी के संयोजक भी रहे और उन्हें देश भर में मुस्लिमों की आवाज़ बुलंद करने और ईमानदार छवि के लिए जाना जाता था। Shafikurrahmanbark samajwadiparty के गठन के समय से mulayamsinghyadav के साथ थे और वो सपा के फाउंडर मेंबर भी कहलाते थे। वर्तमान में sambhal से सपा के सांसद बर्क पांच बार loksabha चुनाव में अपनी जीत दर्ज करा चुके थे। बर्क ने उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ अट्ठानवे और दो हज़ार चार में सपा से moradabad loksabha सीट पर तीन बार जीत दर्ज की। इसके बाद बसपा के टिकट पर बर्क sambhal से loksabha में दो हज़ार नौ में पहुंचे। हालांकि दो हज़ार उन्नीस में उन्होंने फिर सपा के टिकट पर sambhal से दोबारा जीत हासिल की। Shafikurrahmanbark का राजनीतिक कैरियर काफी लंबा रहा। पांच बार सांसद होने के अलावा Shafikurrahmanbark चार बार sambhal सीट से विधायक भी चुने गए। स्वयं प्रधानमंत्री मोदी भी Shafikurrahmanbark की तारीफ करते थे। दो हज़ार तेईस की नई loksabha में पीएम नरेंद्र मोदी ने अपने भाषण के दौरान कहा कि बर्क की सदन के प्रति निष्ठा काबिल तारीफ है। उन्होंने कहा था कि तिरानवे साल की उम्र होते हुए भी डॉक्टर Shafikurrahmanbark इस सदन में बैठे हैं। सदन के प्रति ऐसी ही निष्ठा होनी चाहिए।